यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ हर्तार में तब्डेल कर दिया जाएगा लेकिन फिर भी सरकार द्वारा मांग पूरी नहीं किया गया तो आशाव वरकर महिलाओने हर्तार को अनिशित काल में बदल दिया अब जब तक सरकार मांग पूरी नहीं करती है तब तक हर्तार जानी रहीगी काको बना ने आशावर्कर अब हर्ताल पर उतर आई है अब उनकी ये हर्तालती इन दिन से बढ़कर निशिक काली नहीं हर्ताल के ओर कहुँची है आशा वरकरों का सरकार के खिलाब विरोध परदर्शन देखने को मिर रहे महिलाएं बैठी है और सरकार के खिलाब जम कर नारे बाजी कर रहे है जी हाँ विरोध परदर्शन पर उतराई है जितने भी आशा वरकर्स है उनकी कुछ मांगे है जिनको लेकर वो चाहती है कि सरकार उनकी समस्याव को सुने उनका निदान करे लेकिन अब उन्होंने अपनी हरताल को अन्शित कालिन के लिए कर दिया है तो आशा वरकरों का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है सरकार के खिलाफ वो नारे बाजी करते हुई भी नज़रा रही है तो सरकार के खिलाफ जमकर नारे बाजी की जा रही है आशावरकरों के द्वारा कहीं न कहीं आशावरकरों में रोश हैं जितनी भी आशावरकर की महिला हैं उनका रोश है कि उनकी समस्याओं को नहीं सुना जाता उनकी मांगो को पूरा नहीं किया जाता जिसके चलते पहले उन्हें एलान किया था कि वो तीन दिन तक की हर्ताल में रहेंगी आशा वरकरों की मांगों को सुना जाए इस परकार के नारी यहां पर लगते हुए सुनाई दे रहे हैं साथ एक खटर सरकार के मुर्दाबाद के नारी भी यहां लगाती नजर आ रही है महिलाए और साफ तार पर उनके चेहरे से देखा जा सकता है कि महिलाओं में सरकार के प्रतीक इस परकार का रोश है आपको बता दें आशा वरकर्स की जो मांगे हैं उन्हें अभी तक पूरा नहीं किया गया है जो उनके समस्या हैं उन्हें अभी तक उन पर गौद नहीं किया जा रहा है सरकार की तरफ से और खट्टे सरकार मुर्दाबाद लगातार क्या रहे हैं चौते दिन भी हर्ताल जारी रही है और अब उन्होंने अपने सहर्ताल को जिसका उन्होंने पहले तीन दिन तक निश्चे किया था करने का अब वो अनिश्चत कालीन के लिए कर दी है झाल